नमस्कार दोस्तों, आपका MadeOwnWay में बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। जैसा कि हम यहाँ पे लेके आ गए हैं, ठीक है, UP SI के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जीएस से रिलेटेड, ठीक है। चलिए हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन राज्य के किन जिलों में पाई जाती हैं? ठीक है, तो ये जो राज्य है, ठीक है, जो राज्य है वो किन जिलों में पाई जाती हैं, तो वो है मिर्जापुर और सोनभद्र, ठीक है। उसका राइट आंसर मिर्जापुर और सोनभद्र है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर दो, राज्य में लखनऊ के समीप किस वन में लुप्त प्राय प्रजातियों के लिए प्रजनन केंद्र की स्थापना की गई थी? ठीक है, तो वो है कुकरैल वन में, ठीक है। कुकरैल वन लखनऊ के समीप है, जहाँ पे लुप्त प्राय प्रजातियों के लिए प्रजनन केंद्र की स्थापना की गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का सबसे पुराना वन्य जीव विहार कौन सा है? ठीक है, तो वो है चंद्रप्रभा। चंद्रप्रभा जो है उत्तर प्रदेश के सबसे पुराना वन्य जीव विहार है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? तो वो है दुधवा टाइगर रिजर्व, ठीक है। दुधवा, उसको टाइगर रिजर्व के नाम से भी जानते हैं, वो उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तर प्रदेश का राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य के चिड़ियाघरों की देखभाल कौन करता है? ठीक है, तो केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण, ठीक है, केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण जो है राज्य के चिड़ियाघरों का देखभाल करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य में लाल बहोसी पक्षी विहार किन जिलों में पाई जाती हैं? ठीक है, तो वो है कन्नौज। कन्नौज के जिलों में जो है वो लाल बहोसी पक्षी विहार जो है, लाल बेहोशी पक्षी जो है वो पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट, राज्य का सबसे छोटा पक्षी विहार किस जिले में है? तो वो है अलीगढ़। अलीगढ़ में जो है वो राज्य का सबसे छोटा पक्षी विहार है, ठीक है। रायबरेली में स्थापित पक्षी विहार का नाम क्या है? तो रायबरेली में जो स्थापित है उस पक्षी विहार का नाम जो है समसपुर पक्षी विहार है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य के प्रतापगढ़ में स्थापित पक्षी विहार का क्या नाम है? तो वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांडी पक्षी विहार उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो वो है हरदोई जिले में जो है वो सांडी पक्षी विहार जो है हरदोई जिलों में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य में कुल कितने चिड़ियाघर हैं? राज्य में कुल तीन चिड़ियाघर हैं, ठीक है। राज्य के किन जिलों में तितली पार्क का निर्माण किया गया है? तो वो है लखनऊ और कानपुर। लखनऊ और कानपुर में जो है वो तितली पार्क का निर्माण किया गया है, जहाँ पे आपको अन्य प्रकार अन्य अनेक प्रकार की तितलियाँ देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, राष्ट्रीय पक्षी मोर संरक्षण के लिए किस जिले में संरक्षण केंद्र की स्थापना की गई है? तो वो है मथुरा। मथुरा जिले में जो है वो राष्ट्रीय पक्षी मोर के लिए संरक्षण केंद्र की स्थापना की गई है। मगरमच्छ एवं घड़ियाल मगरमच्छ एवं घड़ियालों के लिए किस राज्य में कौन सी योजना चलाई गई है? तो घड़ियाल प्रजनन एवं पुनर्वा पुनर्वास योजना जो है वो चलाई गई है। ठीक है, मगरमच्छ और घड़ियालों के मतलब जो उसकी प्रजाति हैं न लुप्त हों उसके लिए घड़ियाल प्रजनन एवं पुनर्वास योजना चलाई गई है। उत्तर प्रदेश के जनपद इटावा में बब्बर शेर प्रजनन केंद्र एवं लायन सफारी पार्क किसके किससे अभिप्रेरित होकर विकसित किया गया है? तो वो है इंग्लैंड के लॉन्ग लीट सफारी से। ठीक है, लॉन्ग लीट सफारी से जो है इंग्लैंड में स्थित है, उससे जो है अभिप्रेरित होके आपको उत्तर प्रदेश के इटावा में बब्बर शेर प्रजनन केंद्र लायन सफारी पार्क बनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य में मक्के का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में किया जाता है? तो वो है बहराइच। बहराइच में जो है वो राज्य के सबसे ज़्यादा मक्के का उत्पादन किया जाता है। उत्तर प्रदेश में चने का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में किया जाता है? तो वो है झांसी। झांसी में चने का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। राज्य में जौ की प्रति हेक्टर खेती सर्वाधिक किस जिले में होती है? तो वो है एटा। एटा में जो है वो जौ की सबसे ज़्यादा खेती होती है। राज्य में वर्ष 2017-18 में भारत के सम समग्र खाद्यान्न उत्पादन में कितने प्रतिशत उत्पादन किया? ठीक है, तो वो है 18 परसेंट। अट्ठारह प्रतिशत जो है वो उत्पादन किया था 2017-18 में। ठीक है, राज्य का चावल उत्पादन में देश का कौन सा स्थान है? तो वो है दूसरा। ठीक है, दूसरा जो है वो स्थान है जो चावल उत्पादन करता है। ठीक है, गन्ना उत्पादन के मामले में राज्य राज्य का कौन सा स्थान है? तो वो है पहला। पहला जो है सबसे ज़्यादा गन्ना कहाँ पर होता है? वो आपके मथुरा में होता है। ठीक है, जो कि उत्तर प्रदेश में है। राज्य में सर्वाधिक महत्वपूर्ण किस नकदी फसल का उत्पादन किया जाता है? तो वो है गन्ना। ठीक है, गन्ना में जो है यूपी जो है सबसे आगे है। राज्य के किस जिले में, ठीक है, राज्य के किस जिले में पुष्प इत्र बनाया जाता है? तो वो है कन्नौज। कन्नौज में जो है वो पुष्प का इत्र बनाया जाता है। संपूर्ण भारत में नौ आदर्श पुष्पोत्पादन, ठीक है, पुष्पोत्पादन केंद्र में केंद्र में से एक राज्य के किस जिले में स्थापित है? ठीक है, तो वो है लखनऊ। ठीक है, राज्य में अफीम की खेती किस जिले में की जाती है? तो वो है बाराबंकी। बाराबंकी में अफीम की खेती की जाती है। आलू निर्यात जोन किस जिले में है? तो वो है आगरा में। वर्ष 2012 की पशु गण पशु जनगणना के आधार पर कुल पशु की संख्या में राज्य का देश में कौन सा स्थान है? तो वो है प्रथम। 2012 की जन पशु जनगणना में जो राज्य का स्थान है वो है प्रथम स्थान, ठीक है। वर्ष 2012 की पशु जनगणना में राज्य के कुल गौवंशीय पशु की संख्या कितनी है? तो वो है एक करोड़ पंचानवे लाख, ठीक है। एक करोड़ पंचानवे लाख जो है वो है, इतनी गौ गौवंशियों की पशुओं की संख्या है। देश में दूध उत्पादन में राज्य का कौन सा स्थान है? तो वो है पहला। देश में दूध दूध उत्पादन में राज्य का वो भी पहला स्थान है। उत्तर प्रदेश वर्ष 2017-18 में कुल ग्यारह सौ इक्यावन दशमलव वन टू हज़ार टन मांस उत्पादन कर देश में मांस का उत्पादन में किस स्थान पर पहुंच गया है? तो वो है पहले पहले पे, ठीक है। पशुओं के रोग निदान तथा बीमारियों की खोज के लिए राज्य में केंद्रीय प्रयोगशाला किस जिले में खोली गई है? तो वो है लखनऊ में, ठीक है। राज्य की लखनऊ दूध उत्पादन सहकारी संघ लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष में की गई? तो वो है 1917 ईस्वी में की गई, ठीक है। राष्ट्रीय कृषि आयोग की स्तुति, ठीक है, के आधार पर कितने पशुओं पर एक पशु चिकित्सक की नियुक्ति की सलाह दी गई है? तो 5000 पशुओं पर एक पशु चिकित्सक की नियुक्ति की सलाह दी गई है, ठीक है। राज्य में प्रति व्यक्ति दुग्ध उत्पादन कितनी है? ठीक है, तो वो है तीन सौ उनसठ एम एल प्रतिदिन, ठीक है। राज्य दुग्ध परिषद का गठन किस वर्ष में किया गया? 1976 में जो है वो किया गया। नवीनतम आंकड़ों 2014-15 के आधार पर राज्य का कुल संचित क्षेत्र कितना है? तो वो है 210 लाख हेक्टेयर, ठीक है, दो करोड़ दस लाख हेक्टेयर। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर कौन सी है? तो वो है शारदा नहर, ठीक है। खारा जल विद्युत परियोजना किस शहर में है? तो वो है सहारनपुर में, ठीक है। रामगंगा परियोजना उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो वह है बिजनौर के जिले में, ठीक है। राज्य में कांच बनाने के लिए योग्य बालू की प्राप्ति किस नदी से की जाती है? तो वह है गंगा यमुना नदी से की जाती है कांच बनाने के लिए, ठीक है। राज्य खनिज निगम की स्थापना कब हुई थी? तो वह है 23 मार्च 1974 में, ठीक है। राज्य में किस क्षेत्र में यूरेनियम पाया जाता है? तो वह है ललितपुर। ललितपुर में सबसे ज़्यादा यूरेनियम पाया जाता है। इमारती पत्थर की प्राप्ति किन जिलों से होती है? तो वह है मिर्जापुर, चुनार। उत्तर प्रदेश राज्य डीजीपी में खनन एवं उत्खनन का हिस्सा वर्ष 2017-18 में कितना प्रतिशत रहा? तो वह है जीरो दशमलव नाइन थ्री परसेंट, ठीक है। उत्तर प्रदेश में महत्वपूर्ण औद्योगिक नगर किसे माना जाता है? तो वो है कानपुर, ठीक है। चलिए, उत्तर प्रदेश में वन महोत्सव का आरंभ किस वर्ष हुआ? तो वो है उन्नीस सौ बावन।
राज्य में कागज का मुख्य केंद्र किस जिले में है? तो वो है सहारनपुर। राज्य का कौन सा जिला खेल के सामग्री के लिए प्रसिद्ध है? तो वो है मेरठ। प्रदेश के किस जिले में लकड़ी के खिलौने अत्यधिक बनाए जाते हैं? तो वो है सोनभद्र और वाराणसी। उत्तर प्रदेश की राजकीय चिन्ह पर किस जलीय जीव की आकृति है? तो वो है मछली। ठीक है दोस्तों, ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि UPSI के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम आपको ऐसे important important question per day देते रहेंगे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को कर दीजिए एक बड़ा सा लाइक, चैनल पर नया तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि हमारी ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेगी। चलिए मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।